प्रो टिप्स की सीरीज़ में आप सभी का बहुत प्यारा रिस्पॉन्स मिल रहा है, तो हमने सोचा क्यों ना और सब्जेक्ट्स को इस सीरीज़ में इंक्लूड करा जाए। तो आज है इंग्लिश की बारी। class 12 CBSE के बोर्ड एग्जाम में मुझे इंग्लिश में 95 मार्क्स मिले थे, तो मैं एक सही बंदा हूं जो आपको बता सकता हूं कि इंग्लिश का प्रिपरेशन कैसे करा जाता है। तो सीधा इस वीडियो को चालू करते हैं। तो हमारा पहला पॉइंट निकल कर आता है राइटिंग स्किल्स रिलेटेड। ये पॉइंट के बाद आपकी राइटिंग स्किल्स की सारी प्रॉब्लम ही खत्म हो जाएंगी। सबसे पहले तो लेटेस्ट सिलेबस अच्छे से चेक करिए कि इस बार राइटिंग स्किल्स में आपको आ क्या क्या रहा है। लेटर, रिपोर्ट, आर्टिकल होता है हमारा, इनविटेशन और बहुत सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये चेक करना है। उसके बाद इन सब का फॉर्मेट आपको बहुत अच्छे से याद होना चाहिए। आई बटन में मैं प्लेलिस्ट का लिंक डाल दूंगा, हमारी पूरी प्लेलिस्ट आ चुकी है, आप उसको चेक करेंगे, आपको फॉर्मेट वगैरह सब पता चल जाएंगे। तो हर चीज़ का फॉर्मेट आपको पता होना चाहिए। अब एक बार आपको फॉर्मेट पता हो गया, ये जितनी भी चीज़ें हैं उसको कम से कम चार बार आपको लिख कर देखना है। मतलब लेटर कर रहे हैं चार बार लिख कर देखिए, इनविटेशन कर रहे हैं चार बार करिए, जितनी भी चीज़ें होती हैं उन्हें चार बार हमें लिख कर देखना है। जहां आपने चार बार लिख कर देख लिया, आप फॉर्मेट नहीं भूलेंगे, आपको पता चल जाएगा इसको लिखते कैसे हैं, बोर्ड में कोई भी टॉपिक आ जाए वो आपसे बन रहा होगा। साथ ही साथ टाइम भी आपका कम होने लगेगा, बोर्ड एग्जाम में आपको बहुत टाइम बचेगा क्योंकि राइटिंग, राइटिंग स्किल्स में आपका टाइम वेस्ट नहीं हो रहा होगा। तो राइटिंग स्किल के लिए यही करना है, सबसे पहले फॉर्मेट और फिर चार बार लिखकर प्रैक्टिस। इसके बाद राइटिंग स्किल्स पर और कोई टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, बाकी चीज़ों पर आप टाइम अप दे रहे होंगे। इसके बाद दूसरे नंबर पर हमारी बात हो जाती है अब चैप्टर और पोइट्री रिलेटेड, कि जितनी भी ये चीज़ें हैं उसको एक बार में ऐसा कैसे करें कि फिर से करने की ज़रूरत ना पड़े। दो सिंपल स्टेप फॉलो कर लीजिए, आपका हो जाएगा। नंबर वन आता है सक्सेस सीरीज नाम की एक वेबसाइट होती है, वो बहुत अच्छा काम ये करते हैं कि ऊपर एनसीईआरटी की लाइंस होती हैं और नीचे उन्हीं लाइंस को इजी लैंग्वेज में लिखा हुआ होता है। तो आप अगर वो पूरी वेबसाइट का कोई भी चैप्टर, कोई भी पोएट्री पढ़ लेते हैं तो आपकी पूरी एनसीईआरटी हो जाएगी ईजी लैंग्वेज में, वोकैब भी आपका स्ट्रांग हो रहा होगा। इसके बाद स्टेप नंबर टू आता है, हमारे चैनल पर अक्षिति बहुत ही शानदार इंग्लिश की वीडियोस बना रही है। एक बार सक्सेस सीरीज से आपने पढ़ लिया, अब आपको ये वीडियोस देखना है। वीडियो में आपको डिफिकल्ट वर्ड के मीनिंग, लिटरेरी डिवाइसेस, साथ ही साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब कुछ देखने को मिल जाएगा। अब आपने वीडियो कर लिया, कोई भी चैप्टर हो, कोई भी पोएट्री हो, अगर आपने रीड भी कर लिया और सुन भी लिया, आप नहीं भूल सकते। इसके बाद आपको उसमें दिक्कत ही नहीं होगी, आपका चैप्टर और पोएट्री भी आराम से हो जाएगा। इसके बाद थर्ड पॉइंट बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इंग्लिश हमारा एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें क्वेश्चन आंसर जो आते हैं ना वो बहुत ही लिमिटेड रहते हैं। ऐसा नहीं है कि हर चैप्टर से बहुत सारे क्वेश्चंस बन रहे हैं जैसे हमें हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, बाकी सब्जेक्ट्स में देखने को मिलता है। तो इसमें अगर आपके पास एक सही क्वेश्चन बैंक है तो आपका हो जाएगा। मार्केट में इस समय दो क्वेश्चन बैंक आ रही हैं, एक ओसवाल गुरुकुल और एक All in One. ये दोनों मुझे बहुत ही शानदार लगती हैं इंग्लिश के लिए। दोनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, कोई भी एक आप इन दोनों में से परचेस कर लेना। इनमें फॉर्मेट्स भी आपको देखने को मिल जाएंगे, क्वेश्चन आंसर भी देखने को मिल जाएंगे।
एक बार क्वेश्चन आंसर आपने कर लिए, बहुत लिमिटेड ही क्वेश्चन आंसर होते हैं, बोर्ड में आप देखेंगे अरे तो सारे पढ़े वाले ही क्वेश्चन आंसर आ गए। साथ ही साथ हमारी भी एक सीरीज आ चुकी है, वो आई बटन में डाल दूंगा, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने भी आपको कराए हुए हैं। इसके बाद फोर्थ नंबर की टिप उन बच्चों के लिए जिनको ऐसा लगता है कि उनकी इंग्लिश थोड़ी वीक है, ग्रामर इतनी स्ट्रांग नहीं है। तो देखिए, इंग्लिश अगर आप स्ट्रांग करना चाहते हो तो एक लंबा प्रोसेस होता है, लेकिन छोटे टाइम में कुछ ट्रिक्स मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं, जिसके बाद इंग्लिश के पेपर में तो आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। पहली, आप हमारी एक्सप्लेनेशन वीडियोस देखेंगे तो वहां पर आपको डिफिकल्ट वर्ड्स देखने को मिल जाएंगे, उनको याद करिए। एनसीईआरटी के डिफिकल्ट वर्ड्स आपसे बनने लगे, आपकी वोकैब स्ट्रांग हो जाएगी, आपको पेपर में दिक्कत नहीं होगी। ये आपको करना है। दूसरे नंबर पर मैंने आपको क्वेश्चन बैंक के बारे में बताया, जितनी बार आप क्वेश्चन आंसर रीड कर सकते हैं उतनी बार रीड करिए। बोर्ड एग्जाम में आपको वही क्वेश्चन देखने को अगर मिल जाते हैं तो आपको आंसर बनाने में ज़्यादा सोचना नहीं पड़ेगा, आपको पता होगा इसका आंसर कैसे लिखते हैं। तो जितनी बार आप रिवीजन कर सकते हैं उतना अच्छा है अगर आपकी ग्रामर इतनी स्ट्रांग नहीं है तो। इसके बाद फॉर्मेट वगैरह अच्छे से देख लीजिए, टॉपिक चेंज हो सकता है, बीच का थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है, भाई स्पीच वगैरह आर्टिकल वगैरह जो होते हैं उनमें आपको मन से लिखना पड़ता है, लेकिन बाकी जो लेटर होते हैं, इन्विटेशन होता है, इसमें ज़्यादा चीज़ें चेंज नहीं होती है। तो अगर फॉर्मेट आपको बहुत अच्छे से बन रहा है तो राइटिंग स्किल में भी आपके मार्क्स नहीं कटेंगे। और अगर आपको ऐसा लगता है कि आपका बेस स्ट्रांग नहीं है तो फिर आप क्या कर सकते हैं, जो छोटी क्लास की ग्रामर की बुक होती है आप वो पढ़ सकते हैं, न्यूज़पेपर इंग्लिश में पढ़ सकते हैं, वीडियोज़ वगैरह इंग्लिश की आप देखिए तो उससे और आपको थोड़ा सा आइडिया लगेगा। लेकिन ये ट्रिक्स आप फॉलो करिए इंग्लिश के पेपर में तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अब इसके बाद जो मैं आपके साथ टिप्स शेयर कर रहा हूँ वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वर्ड लिमिट। देखिए, हमारा इंग्लिश हिस्ट्री और पॉलिटिकल साइंस जैसा सब्जेक्ट नहीं है जहाँ पर आंसर थोड़े बड़े छोटे हो गए तो कोई दिक्कत नहीं होती है। इंग्लिश में आपको वर्ड लिमिट फॉलो करना पड़ता है, चाहे वो क्वेश्चन आंसर हो चाहे वो राइटिंग स्किल वाला सेक्शन हो। वर्ड लिमिट मेंशनड होती है क्वेश्चन पेपर में और उसको फॉलो करना होता है। लेकिन बच्चे जब लिखकर प्रैक्टिस नहीं करते तो होता क्या है, कुछ के आंसर बहुत बड़े हो जाते हैं और कुछ के आंसर एकदम छोटे हो जाते हैं, जो बिल्कुल भी सही नहीं है। तो जितने अच्छे से आप बुक रीड कर सकते हैं, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक आपके लिए डाल दी है, आप बुक परचेज करो क्वेश्चन बैंक, जितने तक क्वेश्चन आंसर आप रीड कर सकते हो उतने करो, लिखकर राइटिंग स्किल की प्रैक्टिस करो। वर्ड लिमिट का आपको ध्यान देना पड़ेगा, वर्ड लिमिट बहुत इंपॉर्टेंट होती है, नहीं तो पेपर भी टाइम पर नहीं हो पाएगा और फिर मार्क्स भी आपको कम मिलेंगे। ये चीज़ आपको याद रखना है इंग्लिश के लिए। इसके बाद आखिरी टिप निकल कर आती है सैंपल पेपर्स के बारे में। सैंपल पेपर सॉल्व करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सही तरीके से सॉल्व करना। तो इस पर मैं आपको ज़्यादा नहीं बताऊंगा, ऊपर एंड स्क्रीन में वीडियो डाल रहा हूं, एक वीडियो पहले ही आ चुकी है कि सैंपल पेपर सही तरीके से सॉल्व करने का तरीका क्या होता है, तो वो वीडियो आप देख सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिए, शेयर करिए। आगे जिन भी टॉपिक्स पर आपको वीडियो चाहिए मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताइएगा। साइनिंग ऑफ, गुरु टेंगुरिया, बाय।